नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के ज़रिए विकासशील भारत संकल्प यात्रा के लाभार्थियों से बातचीत की। लाभार्थियों को संबोधित करते हुए पीएम ने कहा कि मोदी की गारंटी वाली गाड़ी को लेकर जो उत्साह गांव-गांव में दिख रहा है, हिंदुस्तान के हर कोने में दिख रहा है, ये अपने आप में अद्भुत है। कुछ लाभार्थियों से मेरी बातचीत हुई है। देश भर के करोड़ों परिवारों को हमारी किसी न किसी योजना का लाभ मिला है।
नमस्कार। मोदी की गारंटी वाली गाड़ी को लेकर जो उत्साह गांव-गांव में देख रहा है, हिंदुस्तान के हर कोने में देख रहा है, चाहे उत्तर हो, दक्षिण हो, पूरब हो, पश्चिम हो, बहुत ही छोटा गाँव हो या बड़ा गाँव हो, और कुछ तो जानवर मैंने देखा है कि गाड़ी का रूट नहीं है, फिर भी लोग गाँव वाले रास्ते में आके खड़े हो जाते हैं और गाड़ी को खड़ी रख करके सारी जानकारियाँ लेते हैं। तो ये अपने आप में अद्भुत है। और अभी कुछ लाभार्थियों से जो मेरी बातचीत हुई है, मुझे बताया गया है कि इस यात्रा के दौरान डेढ़ लाख से ज्यादा लाभार्थियों को अपने अपने अनुभव बताने का अवसर मिला और ये अनुभव रिकॉर्ड भी हुए हैं। और मैंने पिछले 10-15 दिन में बीच बीच में देखा भी है कि गाँव के लोगों की भावनाएँ क्या है, योजनाएँ मिली है वो पक्की पूरी मिली है कि नहीं मिली है, पूरी डिटेल उनको पता है। सारी चीजें मैं आपके वीडियो देखता हूँ मैं, तो मुझे बहुत आनंद होता है कि मेरे गाँव के लोग भी सरकारी योजनाएँ जो मिलती हैं उसको कैसे बखूबी उपयोग करते हैं। अब देखिए, किसी को पक्का घर मिला है तो उसको लगता है कि मेरे जीवन की नई शुरुआत हो गई है। किसी को नल से जल मिला है तो उसको लगता है कि अब तक तो हम पानी के लिए मुसीबत में जीते थे, आज पानी हमारे घर पहुँच गया। किसी को टॉयलेट मिला तो उसको लगता है इज्जत घर मिला है। और हम तो पहले पुराने जमाने जो बड़े बड़े रईसी लोगों के घर में टॉयलेट होता था, अब तो हमारे घर में टॉयलेट है। तो एक सामाजिक प्रतिष्ठा का भी विषय बन गया है। किसी को मुफ्त इलाज मिला है, किसी को मुफ्त राशन मिला है, किसी को गैस कनेक्शन मिला है, किसी को बिजली कनेक्शन मिला है, किसी का बैंक खाता खुला है, किसी को पीएम किसान सम्मान निधि पहुँच रही है, किसी को पीएम फसल बीमा का लाभ मिला है, किसी को पीएम स्वनिधि योजना से सहायता मिली है, किसी को पीएम स्वामित्व योजना के जरिए प्रॉपर्टी कार्ड मिला है। यानी मैं योजनाओं के नाम अगर बोलूँगा, जब मैं देख रहा था कि हिंदुस्तान के हर कोने में चीजें पहुँची है, देश भर के गाँवों में करोड़ों परिवारों को हमारी सरकार की किसी न किसी योजना का जरूर लाभ मिला है।
और जब ये लाभ मिलता है ना, तब एक विश्वास बढ़ता है और विश्वास एक छोटी लाभ मिल गया, जिंदगी जीने की एक नई ताकत आ जाती है। और इसके लिए उन्हें किसी सरकारी दफ्तर में बार बार चक्कर लगाने की जरूरत नहीं पड़ी। भीख मांगने की जो मनस्थिति रहती थी वो गई। सरकार ने लाभार्थियों की पहचान की और फिर उन तक लाभ पहुंचाने के लिए कदम उठाए। तभी आज लोग कहते हैं कि मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरा होने की गारंटी।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महिला सशक्तिकरण पर आगे कहा कि गरीबों को चार करोड़ से अधिक घर मिले हैं, जिसमें से 70 प्रतिशत घर महिलाओं के नाम पर हैं। आज मुद्रा ऋण के 10 लाभार्थियों में से सात महिलाएँ ही हैं।
होड़ मची है। आप देखिए, गरीबों के जो चार करोड़ से अधिक घर बने हैं ना, कोई कल्पना कर सकता है? हमारे देश में चार करोड़ घर इतने कम समय में गरीबों को मिले। और सबसे मेरी खुशी तो इसमें है कि जो चार करोड़ घर मिले ना, उसमें सत्तर प्रतिशत लाभार्थी महिलाएं हैं। मतलब कि अगर किसी गांव में दस घर बने हैं तो उसमें से सात पक्के घर माताओं के नाम पर रजिस्टर हो गए हैं, जिनके नाम पहले एक रुपये की भी संपत्ति नहीं थी। आज मुद्रा ऋण के हर दस लाभार्थियों में से भी।
हर न्यूज अपडेट के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक से ज्वाइन करें Royal Bulletin का व्हाट्सएप ग्रुप और पाएँ हर खबर सबसे पहले अपने व्हाट्सएप पर। अपने आसपास की खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Royal Bulletin और इस वीडियो पर कमेंट के जरिए अपनी राय देना ना भूलें।